दोस्तों आज की इस वीडियो के अंदर हम लोग इस तरह के प्रश्नों को हल करना सीखेंगे, यानी कि बहुपदों का गुणा करना सीखेंगे, ठीक है ना। यानी कि हम लोग इन दोनों का गुणा करेंगे तो क्या आएगा, इसका गुणा करेंगे तो क्या आएगा, इसका गुणा करेंगे तो क्या आएगा, ठीक है। यहाँ पे हमने पूरे छः प्रश्न लिए हुए हैं, हम लोग इसको भी गुणा करना सीखेंगे। इसमें देखिए पूरा शुरू में तीन पद दिया गया है, तो हम लोग इसमें पूरे छः प्रश्नों को हल करेंगे और जितने भी रूल्स प्रयोग हुए हैं उनको हम लोग पूरे अच्छे से समझेंगे, ठीक है। और वीडियो के लास्ट में आपसे एक क्वेश्चन भी पूछा जाएगा, तो उसका जवाब आप लोग ज़रूर दीजिएगा। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो देखिए इन सबको हल करने से पहले मैं आपको यहाँ पे कुछ बेसिक्स बता देता हूँ। तो देखिए चिन्हों का गुणा वाला नियम आपको पता रहना चाहिए। आप में से बहुत को पता होगा, लेकिन जिनको नहीं पता उनको मैं बता दूँ। तो देखिए जब भी प्लस चिन्ह का प्लस चिन्ह के साथ गुणा होता है तो प्लस आता है, प्लस का माइनस चिन्ह के साथ गुणा करेंगे तो माइनस आएगा, माइनस का प्लस में गुणा करेंगे तो माइनस आएगा, और जब माइनस माइनस चिन्हों का गुणा करेंगे तो प्लस आता है, ठीक है। तो आपको ये पहले से पता रहना चाहिए। अब चलिए हम लोग इसको हल करते हैं। तो सबसे पहले पहला प्रश्न है दो यक्स छोटे कोष्टक में तीन यक्स प्लस पाँच। तो देखिए एक रूल होता है कि जब भी छोटा कोष्टक लगा है, ठीक है, यहाँ पे देखिए ये छोटा कोष्टक है ना, जब भी छोटा कोष्टक रहे और उसके बाहर कोई पद रहे, कोई संख्या रहे, तो इसका मतलब ये होता है कि जो कोष्टक के बाहर दिया गया है उसका हम लोग अंदर गुणा करते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, इस दो एक्स का इन इन दोनों में हम लोग गुणा करेंगे। तो लेकिन गुणा करने से पहले हम लोग यहाँ पे एक बेसिक रूल लगा लेते हैं कि जैसे गुणा करने पर क्या होता है कि अधिकतर लोग प्लस माइनस में गलती करते हैं, अधिकतर बच्चे। तो आपको क्या कर लेना है कि सबसे पहले अगर किसी संख्या के पहले प्लस का चिन्ह नहीं है तो हम लोग प्लस का चिन्ह लगा लेते हैं। जैसे यहाँ पे देखिए तीन एक्स, इसके पहले कोई चिन्ह नहीं तो हम प्लस का चिन्ह लगा सकते हैं ना, क्योंकि प्लस चिन्ह तो छुपा रहता है। यहाँ पे दो एक्स के पहले जो प्लस का चिन्ह छिपा हुआ है, ठीक है। अब उसके बाद क्या करेंगे हम लोग, इस दो एक्स का इसमें तीन एक्स में गुणा करेंगे। अभी प्लस प्लस चिन्हों का गुणा नहीं करेंगे, केवल इस तरह देखिए हमें दो एक्स का गुणा करना है तीन एक्स में, तो कितना हो जाएगा, तीन दूना छः हो जाएगा। और यहाँ पे यक्स एक्स का गुणा करेंगे कितना हो जाएगा, यक्स स्क्वायर हो जाएगा, क्योंकि एक एक घात है ना, तो यहाँ पे ये हो जाएगा छः यक्स स्क्वायर। अब प्लस का प्लस में गुणा करेंगे तो प्लस हो जाएगा, ठीक है ना। अब वैसे ही दो एक्स का हम लोग पाँच में गुणा करेंगे तो दो एक्स का जब हम लोग पाँच में गुणा करेंगे तो ये कितना हो जाएगा, पाँच दूना दस और ये एक्स हो जाएगा, तो यहाँ पे दस एक्स लिख लीजिए। अब प्लस का प्लस में गुणा करेंगे कितना हो जाएगा, प्लस हो जाएगा, यानी कि इनका गुणा करने पर कितना आ जाएगा, छः एक्स स्क्वायर प्लस दस एक्स, तो यही क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। हो सकता है आपको इसमें डाउट रहे, फिर अभी आगे जब हल करेंगे धीरे धीरे आपका कन्फ्यूजन दूर होता जाएगा। अब यहाँ पे देखिए, तो यहाँ पे गुणा करने से पहले हम लोग क्या करेंगे, देखिए इसके पहले प्लस का चिन्ह नहीं है तो हम प्लस का चिन्ह बना लेते हैं। अब देखिए सभी पदों के पहले कोई ना कोई चिन्ह आ गया। अब फिर से गुणा करते हैं तो हम लोग इस तीन वाई का इसमें सबसे पहले गुणा करेंगे, ठीक है। अभी चिन्हों को चिन्हों को बाद में हम लोग गुणा करके लिखेंगे, सबसे पहले वैसे ही गुणा करिए, समझिए कि इसके पहले कोई चिन्ह है ही नहीं। तो हम तीन वाई का जब दो एक्स में गुणा करेंगे तो कितना हो जाएगा, तीन दूना छः, और वाई और एक्स में गुणा करेंगे कितना हो जाएगा, वाई एक्स हो जाएगा।
तो यहाँ पे इन दोनों का गुणा करने में कितना आ जाएगा, छः वाई एक्स आ जाएगा। अब माइनस का प्लस में गुणा करेंगे तो माइनस होगा, तो आप यहाँ पे माइनस लगा लीजिए, ठीक है। अब ठीक वैसे ही हम लोग तीन वाई का इस वाई में गुणा करते हैं, तो तीन वाई का जब हम लोग वाई में गुणा करेंगे तो देखिए यहाँ पे हम लोग यहाँ पे गुणा करने के बाद इतना आ रहा है ना, तो ये हम लोग गुणा किस किस प्रकार से कर रहे हैं इसका रूल मैं आपको इस video में नहीं बताऊंगा, क्योंकि मैंने इस पर एक पहले से ही video बनाया हुआ है, ठीक है। तो अगर आप लोग ये गुणा करने पर इतना कैसे आ जा रहा है, यहाँ पे इसका गुणा करने पर ये कैसे आ जा रहा है, अगर आपको ये समझ नहीं आ रहा है इसका मतलब आपने वो video नहीं देखा है, तो उस video का लिंक मैं यहाँ पे दे दूंगा, आप लोग उसको ज़रूर देखिएगा, बहुत ही महत्वपूर्ण video है वो, ठीक है। तो अगर आप लोग उस video को देख करके ये एक एक पद वाला गुणा सीख लेते हैं तब ये आपके लिए बहुत आसान हो जाएगा, ठीक है। तो आप लोग उसे ज़रूर देखिएगा। अब देखिए यहाँ पे इसका गुणा करेंगे, इसमें हो गया। अब तीन वाई का वाई में गुणा करेंगे तो यहाँ पे लिख लिया। अब यहाँ पे एक घात एक घात है ना, कितना हो जाएगा तीन वाई स्क्वायर, तो यहाँ पे तीन वाई स्क्वायर लिख दीजिए। अब माइनस का माइनस में गुणा करेंगे तो प्लस हो जाएगा, यानी कि गुणा करने के बाद यही जो होगा ये आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे जब शुरू में एक पद था तो हम लोग आसानी से गुणा कर लेते थे, लेकिन इसमें देखिए दो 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 पद आ गए, इसका कैसे गुणा करेंगे, तो बिल्कुल ऊपर वाले की तरह इसको भी गुणा करेंगे, ठीक है। कैसे गुणा करेंगे देखिए, तो जब भी दो को कोष्टक रहेगा ना छोटा कोष्टक, तो हम लोग पहले कोष्टक पर फोकस करेंगे। तो पहला कोष्टक यही है, तो इसका पहला पद ले लेते हैं। तो इस पहले पद का हम लोग इसमें गुणा करेंगे, फिर इसका इसमें गुणा करेंगे, ठीक है। तो सबसे पहले मैंने क्या बताया था, सबसे पहले चिन्ह लगा लेते हैं। तो यहाँ पे देखिए प्लस का चिन्ह लगा लेते हैं। अब सभी के पहले कोई ना कोई चिन्ह हो गया। अब हम लोग इस यक्स का हम लोग इस यक्स में गुणा करते हैं, तो एक्स एक्स का गुणा करेंगे तो कितना हो जाएगा, एक्स स्क्वायर हो जाएगा। प्लस का माइनस में गुणा करेंगे तो माइनस हो जाएगा, ठीक है। अब हम लोग एक्स का गुणा किसमें करेंगे, पाँच में करेंगे। तो देखिए एक्स का जब हम लोग पाँच में गुणा करेंगे तो कितना आ जाएगा, ये पाँच एक्स आ जाएगा। ये गुणा का रूल होता है कि जब भी किसी संख्या का और अंग्रेजी लेटर का गुणा करेंगे तो संख्या पहले लिखते हैं, अंग्रेजी के लेटर को बाद में लिखते हैं। तो पाँच एक्स आ जाएगा, यहाँ पे पाँच एक्स लिख लेते हैं। अब इसके पहले प्लस चिन्ह था, इसके पहले प्लस, तो प्लस प्लस का गुणा करेंगे प्लस हो जाएगा, ठीक है। तो अब इस पहले का हम लोग इन दोनों में गुणा कर लिया। अब बिल्कुल ऐसे ही इस दूसरे पद को लेते हैं, फिर हम इन दोनों में गुणा करते हैं। तो अब दो का गुणा इसमें करिए, एक्स में करिए, तो कितना हो जाएगा, दो एक्स हो जाएगा। प्लस का माइनस में गुणा करेंगे माइनस हो जाएगा। अब हम लोग दो का गुणा पाँच में करते हैं तो दो पाँच दस हो जाएगा, और प्लस का प्लस में गुणा करेंगे तो प्लस हो जाएगा, ठीक है। तो अभी हम लोग इसको आंसर नहीं लिखेंगे। क्यों नहीं लिखना है, क्योंकि देखिए संख्या के बाद यहाँ पे संख्या पाँच है, इसके बाद यक्स आ रहा है, और यहाँ पर भी संख्या माइनस दो, इसके बाद यक्स आ रहा है। तो जब भी संख्या के बाद कोई सेम चीज़ आता है तो उसका जोड़ घटाना हम लोग बिल्कुल संख्या वाला रूल ही लगा करके करते हैं, ठीक है। तो इन दोनों के जगह पर क्या आ जाएगा, प्लस पाँच एक्स माइनस दो एक्स, तो पाँच में से दो घटेगा कितना आता है, तीन एक्स आता है ना। तो यहाँ पे प्लस तीन एक्स आ जाएगा इन दोनों के जगह पर, और ये पहला वाला पद वैसे ही रह जाएगा, लास्ट वाला पद इतना ही रह जाएगा, यानी कि ये आपका आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो अगर आपको ये नहीं समझ में आ रहा है कि मैंने पाँच एक्स में से दो एक्स कैसे घटाया और इतना कैसे आया, तो इस तरह के प्रश्नों को भी हमने हल करना सीख लिया है, उसका भी लिंक मैं यहाँ पे दे दूंगा, ठीक है ना।
अब चलिए इसको हल करते हैं। तो इसको कैसे हल करेंगे, बिल्कुल वैसे ही हल करेंगे। सबसे पहले क्या करेंगे, जिसमें चिन्ह नहीं हम चिन्ह लगा लेते हैं, यहाँ पे प्लस का चिन्ह लगा लेते हैं यहाँ पे। अब सभी संख्या के पहले कोई ना कोई चिन्ह हो गया। अब फिर इसका गुणा हम लोग इसमें करते हैं, तो पाँच एक्स का तीन एक्स में गुणा करेंगे तो हो जाएगा पाँच या पंद्रह, एक्स एक्स का गुणा करेंगे तो एक्स स्क्वायर हो जाएगा, और प्लस प्लस का चिन्ह का गुणा करेंगे तो प्लस हो जाएगा। अब फिर इसी का हम लोग इस दूसरे में करते हैं, तो पाँच एक्स का चार वाई में गुणा करना है तो पाँच चौक बीस हो जाएगा, एक्स वाई का गुणा करेंगे तो एक्स वाई हो जाएगा, प्लस प्लस का गुणा करेंगे तो प्लस हो जाएगा, ठीक है। अब इन दोनों का गुणा कर लेते हैं तो तीन त्रि का नौ हो जाएगा, वाई और एक्स का गुणा करेंगे तो वाई एक्स हो जाएगा। अब माइनस प्लस का गुणा करेंगे तो माइनस हो जाएगा। अब वैसे ही हम लोग इन दोनों का गुणा कर लेते हैं तो तीन वाई चार वाई का गुणा करेंगे तो तीन चौक बारह हो जाएगा, वाई वाई में गुणा करेंगे तो वाई स्क्वायर हो जाएगा, और माइनस प्लस का गुणा करेंगे तो माइनस हो जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए हमने इन सब का गुणा कर दिया तो ये इतना आ रहा है, ठीक है। तो हम चाहें तो इतना को भी आंसर लिख सकते हैं, लेकिन आप लोग यहाँ पे ध्यान से देखिए इतना, इसमें आप देखिए संख्या बीस है, इसके बाद यक्स वाई आ रहा है, ठीक है, और यहाँ पे संख्या माइनस वन है, इसके बाद वाई एक्स आ रहा है, ठीक है। तो वाई एक्स का मतलब क्या होता है, वाई एक्स का मतलब होता है इनके बीच में गुणा है, तो वाई एक्स लिखें या फिर यक्स वाई लिखें, दोनों बात बराबर है। तो हम इस वाई एक्स से हम क्या लिख सकते हैं, यक्स वाई लिख सकते हैं, यानी कि यहाँ पे संख्या के बाद यक्स वाई है और यहाँ पर भी संख्या के बाद क्या है, यक्स वाई ही हम मान सकते हैं। तो संख्या के बाद सेम चीज़ आ गया, इसका मतलब क्या हो गया, हम इसको हल कर सकते हैं। तो इसके जगह हम क्या लिख देंगे, तो बीस में से नौ घटेगा कितना आ जाएगा, ये आ जाएगा ग्यारह, और यहाँ पे यक्स वाई लिख देंगे, और ये प्लस में आ रहा है तो प्लस लिखेंगे, और यहाँ पे लिख लेते हैं ये पंद्रह एक्स स्क्वायर, और यहाँ पे ये हो जाएगा माइनस बारह वाई स्क्वायर। तो ये जो होगा ये आंसर हो जाएगा, ठीक है। अब बिल्कुल वैसे ही हम लोग इनका गुणा कर लेते हैं, तो यहाँ पे सबसे पहले क्या करेंगे, यहाँ पे प्लस कर लेते हैं, यहाँ पे प्लस कर लेते हैं। तो सबसे पहले हम लोग इसमें इसका गुणा करते हैं तो कितना हो जाएगा, तो एक्स स्क्वायर का दो एक्स स्क्वायर में गुणा करेंगे तो ये हो जाएगा दो एक्स पर चार घात, और प्लस प्लस का गुणा करेंगे तो प्लस हो जाएगा। अब इसका गुणा हम लोग इसमें करते हैं तो कितना हो जाएगा, दो एक्स स्क्वायर हो जाएगा, प्लस प्लस में गुणा करेंगे तो प्लस हो जाएगा। अब बिल्कुल वैसे ही माइनस तीन का इसमें गुणा करिए तो कितना हो जाएगा, तीन गुना के छः, और एक्स स्क्वायर माइनस प्लस का गुणा करेंगे तो माइनस हो जाएगा। फिर माइनस तीन प्लस दो इसका गुणा करेंगे तो तीन दूना छः हो जाएगा, माइनस प्लस माइनस हो जाएगा, ठीक है। तो इसको भी हम लोग हल कर लेते हैं तो ये हो जाएगा दो एक्स पर चार घात, और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि संख्या के बाद एक्स स्क्वायर है, संख्या के बाद एक्स स्क्वायर, यानी कि ये हल हो जाएगा। तो दो एक्स स्क्वायर में से छः एक्स स्क्वायर घटाएंगे तो ये आपका आ जाता है माइनस चार एक्स स्क्वायर, ठीक है। तो आप लोग उस वीडियो को ज़रूर देखिएगा, तभी आप लोग इस तरह इसको हल कर पाएंगे, ठीक है। तो इसको हल करेंगे तो इतना आएगा, फिर माइनस छः हो जाएगा। अब इसके बाद हल नहीं होगा तो क्या हो जाएगा, यही आंसर हो जाएगा।
अब हम लोग इसको हल करते हैं, ठीक है। तो इसमें भी बिल्कुल वैसे ही करना। देखिए पहला कोष्टक इतना पूरा है तो हम लोग इस पर फोकस करेंगे और इसके पहले पद ले लेते हैं, फिर इसमें गुणा करते हैं, फिर इसका दूसरे वाले में गुणा करेंगे। तो तीन यक्स का सबसे पहले यहाँ पे प्लस कर लेते हैं, तो तीन एक्स का इसमें गुणा करेंगे तो कितना हो जाएगा तीन एक्स पर तीन घात, क्योंकि यहाँ पे एक घात यहाँ पे दो घात, दो एक तीन घात हो जाएगा, और प्लस का माइनस में गुणा करेंगे तो माइनस हो जाएगा, ठीक है। अब इसी का हम लोग इस दूसरे वाले में कर लेते हैं गुणा, तो तीन एक्स का वाई स्क्वायर में गुणा करेंगे तो ये हो जाएगा तीन x y square, plus plus का गुणा करेंगे तो प्लस हो जाएगा। अब वैसे ही इसका गुणा कर लेते हैं इसमें, ठीक है। तो एक्स वाई का जब एक्स स्क्वायर में गुणा करेंगे, एक्स वाई का एक्स स्क्वायर में गुणा करेंगे कितना आएगा, यहाँ पे एक्स पर एक घात है तो एक्स पर एक प्लस दो कितना हो जाएगा तीन घात, और ये वाई हो जाएगा। तो यहाँ पे लिख लेते हैं एक्स क्यूब वाई हो गया, ठीक है। यहाँ पे मैंने इसको थोड़ा इस तरह कर देता हूँ, तो एक्स क्यूब वाई हो गया, चूंकि माइनस है माइनस है तो कितना हो जाएगा प्लस हो जाएगा। अब इसका गुणा हम लोग इस वाले में करते हैं, यहाँ पे देखिए थोड़ा कंफ्यूज मत होइएगा, इसका गुणा हमें इस वाले में करना है। तो यहाँ पे वाई पर एक घात यहाँ पे दो घात तो कितना हो जाएगा यक्स तो वैसे ही रहेगा, वाई पर तीन घात हो जाएगा, और माइनस प्लस का गुणा करेंगे तो माइनस हो जाएगा। अब वैसे ही हम लोग इसका इसमें गुणा करते हैं, ठीक है। तो y का एक्स स्क्वायर में गुणा करेंगे वाई एक्स स्क्वायर आ जाएगा, माइनस माइनस प्लस हो जाएगा। अब इसका इसमें गुणा कर देते हैं तो y का वाई स्क्वायर में गुणा करेंगे कितना आ जाएगा वाई क्यूब हो जाएगा, और माइनस का प्लस में गुणा करेंगे कितना हो जाएगा प्लस हो जाएगा। तो ये आपका इतना ही आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो चलिए अब मैं आपको सवाल दे ही देता हूँ। तो आप लोग यहाँ पे देखिए तीन एक्स माइनस चार और माइनस वाई माइनस दो, इसका गुणा करके आप लोग कमेंट बॉक्स में इसका आंसर ज़रूर दीजिएगा।